अफर में श्रीतला सप्तमी के अवसर पर श्रीतला माता मंदिर में शधाल्मों का ताता लगा हुआ है सुबा सही मंदिर में महिलाओं और बच्चों की भीड उमर्णा शुरू हो गई तो वहीं सभी महिलाओं ने ठंडे पक्वान चढ़ा कर माता की पूजा कर सुख स्मृधी की कामना की है तो प्राचीन श्रीतला माता मंदिर जहां पर श्रीतला सप्तमी के मौके पर भारी संख्या में भीड बहाँ पर शधाल्मों की जुटी और ठंडे पक्वान चढ़ा कर पूजा रचना की गई भरतपुर में होली से ठीक आठ दिनों बाद श्रीतला माता की पूजा की जाती है और इस दिन श्रीतला माता के मंदिर में गधे की पूजा की जाती है वहीं स्पर्व को बुढ़ा बसोडा लसोडा या फिर बस्यारों भी कहा जाता है आपको बतादें की श्रीतला माता की पूजा के दिन घर में चुलह नहीं जलाया जाता और आज भी लाखों लोग इस नियम का बड़ी आस्था के साथ पालन करते है पूजा के दिन घर में चुलह नहीं जलता और बड़ी आस्था के साथ इस नियम का पालन किया जाता है आज भी बड़ी संख्या में लोग माता श्रीतला के बंदर पूजा झालन के पूजा झालन करते है